Hello and welcome to the Polity Current Affairs session on Competition Community's YouTube channel. मैं हूं निखत परवीन खान और आज के सेशन में हम पॉलिटी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट खबरें जो कि 22 से 30 सितंबर के बीच में घटी हैं उनको देखेंगे। साथ ही साथ अगर उससे रिलेटेड कोई स्टैटिक का पार्ट आपके लिए इंपॉर्टेंट है तो हम उसको भी कवर करते जाएंगे। तो चलिए सबसे पहले without wasting any more time हम इंपॉर्टेंट हाईलाइट्स देख लेते हैं न्यूज़ फ्लैश में। तो पहली खबर बहुत इंपॉर्टेंट है, very very important for your exams and that is Anil Chauhan दूसरे सीडीएस नियुक्त हुए हैं। तो बिपिन रावत की मृत्यु के बाद काफ़ी महीनों से चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी सीडीएस का पद खाली था और उसमें अब एक नई नियुक्ति हुई है, ठीक, lieutenant general Anil Chauhan. Second, Chandigarh हवाई अड्डे का नाम शहीद भगत सिंह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा रखा गया है। तो एक न्यू एयरपोर्ट को नेम दिया गया है, ठीक, चंडीगढ़ हवाई अड्डे को एक नाम दिया गया है। तीसरा है, एएसआई ने एमपी के बांधवगढ़ वन अभ्यारण्य में पुरातात्विक अवशेषों का खुलासा किया है। तो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने मध्य प्रदेश में जो बांधवगढ़ है वहाँ पे कुछ इम्पोर्टेंट आपके पुरातात्विक अवशेष यानी कि आर्कियोलॉजिकल जो रिलिक्स हैं उनके बारे में बताया है। ये रिवोल्यूशन बहुत ज़्यादा क्लियर नहीं है, बट क्या कुछ पाया गया हम वो देखेंगे। नेक्स्ट जो लास्ट न्यूज़ होगी इस वीक की वो है सऊदी अरब के प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किए गए हैं। देखिए इस current affairs के सेशन में मैं आपको पॉलिटी के अलावा, क्योंकि मैं हिस्ट्री भी डील करती हूँ COCO में, तो हिस्ट्री से भी रिलेटेड अगर एक आध कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ होती है तो वो भी मैं कवर करवाती हूँ। थर्ड वाली न्यूज़ इसलिए मैंने कवर की है। बाकी फोर्थ न्यूज़ क्योंकि अपॉइंटमेंट है, वैश्विक रूप से जहाँ पर जो भी राज्य प्रमुख नियुक्त होता है मैं उसे कवर करती ही हूँ। तो जो सऊदी अरेबिया वहाँ के जो प्रिंस क्राउन, क्राउन प्रिंस हैं वो वहाँ के नए प्रधानमंत्री नियुक्त किए गए, उससे रिलेटेड न्यूज़ को भी हम देखेंगे, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज़ पे हम मूव ऑन करते हैं और वो है सीडीएस। तो lieutenant general Anil Chauhan, do remember, बार बार इस नाम को याद रखिए, आने वाले कई एग्जाम में ये आ सकता है। Lieutenant general Anil Chauhan, and he is the retired one, he is not the serving one, ठीक है। लेफ्टिनेंट जनरल अनिल चौहान जो हैं वो होंगे इंडिया के दूसरे सीडीएस। हम सभी जानते हैं कि जनरल बिपिन रावत का हेलीकॉप्टर दुर्घटना में दुर्घटनाग्रस्त हो गया था, जिसकी वजह से बीते 10 माह से ये पद खाली था। आप जानते हैं कि ये नया पद सृजित किया गया है सीडीएस का, जिसमें जो तीनों विंग्स होते हैं हमारी मिलिट्री के, आर्मी, नेवी और एयरफोर्स, इन सब के ऊपर एक पद को सृजित किया गया है और वो है आपका सीडीएस, ठीक, यानी chief of defence staff. Chief of staff committee यानी सीओएससी के चेयरमैन होते हैं, ध्यान रखिए, तीनों ही सेनाओं के सर्व प्रमुख ये अधिकारी होते हैं। और इसके अलावा ये जो पद होता है ये प्राइम मिनिस्टर और मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस को अपनी रिपोर्ट्स पेश करता है। इनकी नियुक्ति कैबिनेट की जो अपॉइंटमेंट कमेटी है, केंद्रीय कैबिनेट की जो आपकी नियुक्ति समिति, अपॉइंटमेंट कमेटी, इनके द्वारा की जाती है। और ध्यान रखें कि सीडीएस का जो टर्म होता है थ्री इयर्स और सिक्सटी फाइव इयर्स ऑफ एज है, ये कोई संवैधानिक पद नहीं है, ध्यान रखें, ठीक है। गवर्नमेंटल ऑर्डर से ये वाला पद सृजित किया गया है, तो ना ये एक सांविधिक पद है और ना ही एक ये संवैधानिक पद है, ठीक। तो ये गवर्नमेंटल ऑर्डर से एक जनवरी 2020 को ये पद सृजित किया गया था। एक जनवरी 2020 को बिपिन रावत जो हैं भारत के पहले सीडीएस नियुक्त हुए थे। तीनों जो सेवाएं होती हैं डिफेंस की, जो तीनों विंग्स होते हैं, उनमें कोऑर्डिनेशन स्थापित करने के लिए इस पद को सृजित किया गया था। ये थोड़ा सा जो बैकग्राउंड मैं आपको बता रही हूँ उसे ध्यान रखें ना। फर्स्ट जनवरी 2020 को फर्स्ट सीडीएस नियुक्त हुए थे, ठीक। दूसरी चीज़ ध्यान रखें कि इनका जो कार्यकाल होता है वो तीन साल या पैंसठ वर्ष की आयु होता है, ठीक। उसके अलावा ये कोई संवैधानिक पद नहीं है। इनकी नियुक्ति अपॉइंटमेंट कमेटी जो होती है कैबिनेट की, उनके द्वारा की जाती है, ठीक है। हालांकि पहले ऐसा था कि कोई सर्विंग जो व्यक्ति है आर्मी, नेवी, एयरफोर्स में, वही सीडीएस बन सकता था, पर उसमें कुछ चेंजेस करते हुए रिटायर्ड पर्सन को भी बनाने की इसमें बातें की गई है। साथ ही कुछ और भी चेंजेस किए गए, जैसे लिखा है नए नियमों के अनुसार लेफ्टिनेंट जनरल, वाइस एडमिरल और एयर मार्शल स्तर के तीन स्टार सैन्य अधिकारी भी सीडीएस बन सकते हैं। तो इवन थ्री स्टार जो आपके ऑफिसर्स हैं, जिसमें आपके lieutenant general, vice admiral, air marshal भी पहले नहीं थे ये, ठीक है, इनको भी सीडीएस बनाया जा सकता है। तो कुछ रूल्स में परिवर्तन करते हुए ही अनिल चौहान को बनाया गया नया सीडीएस। फाइन। तो स्टैटिक पार्ट मैंने थोड़ा सा बैकग्राउंड में बताया, ध्यान में रखेंगे ये पद कब आया था, पहले सीडीएस कौन थे, इनका जो रिटायरमेंट एज है वो क्या होता है, इसका टर्म क्या होता है, इनका अपॉइंटमेंट कैसे कौन करता है। इसके अलावा बाकी के जो आपके डायनेमिक पार्ट्स है उसको हम देख लेते हैं। नए सीडीएस का कार्यकाल उनके पदभार संभालने से लेकर सरकार के अगले आदेश तक होगा। लेफ्टिनेंट जनरल चौहान सीडीएस के साथ साथ रक्षा मंत्रालय में सैन्य मामलों के विभाग के सचिव भी होंगे। He will also serve as a secretary in the defence department, ठीक है। उसके बाद नए नियम, नए नियम, नियम आपको बता दिया मैंने। सेना में करीब इनके बारे में कुछ इनका एक्सपीरियंस है। सेना में करीब 40 साल तक का विशिष्ट सेवाएं देने के बाद सेवानिवृत्त हुए लेफ्टिनेंट जनरल चौहान अपने करियर में कई कमांड सहित अहम जिम्मेदारियां निभा चुके हैं। खासतौर पर जम्मू कश्मीर और उत्तर पूर्व में आतंकवाद विरोधी अभियानों में उन्हें काफ़ी सफलता हासिल है और उसकी वजह से उनके जो कार्य हैं अपने क्षेत्र में वो बहुत ज़्यादा उल्लेखनीय हैं। तो थोड़ा सा इनका बैकग्राउंड आप पढ़ लेंगे, ठीक है। इन्हें करीब फोर्टी इयर्स का एक्सपीरियंस है, ठीक। और ख़ासतौर पे जम्मू कश्मीर और साथ ही साथ नॉर्थ ईस्ट वाले रीजन में काफ़ी सक्रिय रहे और वहाँ से काफ़ी ज़्यादा फेमस हुए हैं, ठीक है। तो ध्यान रखिए रिटायर्ड है, पहले रिटायर्ड वाला प्रावधान नहीं था, वो डाला गया। उसके अलावा थ्री स्टार ऑफिसर्स भी अब इसमें आ सकते हैं और उसके अलावा एयर मार्शल, वाइस एडमिरल और लेफ्टिनेंट जनरल भी सीडीएस बन सकते हैं। ये कुछ अमेंडमेंट किए हैं सेंट्रल गवर्नमेंट ने, ठीक। मुद्दे की बात यह है कि नए सीडीएस का नाम सबसे इंपॉर्टेंट है, बाकी बातें आपको शायद पूछे शायद ना, बट ये तो कभी ना कभी आप कोई ना कोई अपकमिंग एग्जाम में ज़रूर पूछेगा। नाम है अनिल चौहान, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे सेकेंड न्यूज़ में।
ठीक है, तो भाई चंडीगढ़ में जो एयरपोर्ट है उसका नाम बदलकर चंडीगढ़ एयरपोर्ट की जगह शहीद भगत सिंह के नाम पर रख दिया गया है। ठीक, चंडीगढ़ हवाई अड्डे का नाम शहीद भगत सिंह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा पड़ गया। Again this is very very important static news, sorry important dynamic news, कई एग्जाम्स में पूछा जा सक-, सकता है। आप देखते ही होंगे कि इंडिया में ऐसे जितने एयरपोर्ट्स हैं जिनका नामकरण किसी इम्पॉर्टेंट ऐतिहासिक व्यक्तित्व के ऊपर रखा गया है, अक्सर उन्हें जीके के क्वेश्चंस में पूछता ही है। अब अगर ये कोई करंट में आ जाता है ऐसा पार्ट कि कुछ नया नामकरण हुआ है, तो जाहिर सी बात है आपके कोई ना कोई ऐसे क्वेश्चंस में आएगा ही। ठीक है, तो ऐसा है कि 28 सितंबर, 28 सितंबर 2022 को शहीद आज़म भगत सिंह की एक सौ पंद्रहवीं जयंती, एक सौ पंद्रहवीं जयंती थी। तो ये पहले से अनाउंस कर दिया गया था कि 28 सितंबर को उनकी जयंती के दिन ही चंडीगढ़ एयरपोर्ट का नाम बदल करके उनके नाम पर रख दिया जाएगा। ठीक, चंडीगढ़ एयरपोर्ट के नाम को लेकर लंबे समय तक पंजाब हरियाणा के बीच विवाद था। अब जानते हैं कि चंडीगढ़ एक यूनियन टेरिटरी है और इस वजह से चंडीगढ़ क्योंकि यूनियन टेरिटरी है तो सेंटर का भी उसमें अधिकार है। फिर पंजाब और हरियाणा, ये एक तीन तरफ से आप देखेंगे कि तीनों में विवाद था कि उसका नाम क्या होगा। केंद्र अलग सजेस्ट करता था, पंजाब अलग सजेस्ट करता था और हरियाणा अलग सजेस्ट करता था। तो एक विवादित बात थी। अगस्त में पंजाब के सीएम भगवंत मान व हरियाणा के डिप्टी सीएम के बीच हुई बैठक में एयरपोर्ट का नाम भगत सिंह के नाम पर रखने पर सहमति बनी। मैं बहुत ज़्यादा इसका बैकग्राउंड नहीं जाऊंगी कौन क्या सजेस्ट कर रहा था, आप बस इतना समझ लीजिए कि आम बैठक के साथ ये वाला नाम फाइनलाइज किया गया। एयरपोर्ट के नाम के पीछे मोहाली, चंडीगढ़ और पंचकुला, यानी इनका शॉर्ट फॉर्म एमसीपी, तीनों शहरों का नाम होगा, क्योंकि चंडीगढ़ अगेन एक यूनियन टेरिटरी और पंजाब हरियाणा दोनों की राजधानी है, इसलिए इसमें जो शहर का नाम अटैच होगा वो कोई एक नहीं होगा, मोहाली भी होगा, चंडीगढ़ भी होगा और पंचकुला भी होगा। ध्यान रखेंगे इस चीज़ को। चंडीगढ़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट में अथॉरिटी ऑफ इंडिया की 51% हिस्सेदारी, पंजाब या हरियाणा की 24.5 और 24.5 फीसदी हिस्सेदारी होगी। ठीक है, अगेन चंडीगढ़ यूनियन टेरिटरी होने के नाते इसमें 51% जो स्टेक होगा वो सेंट्रल का होगा और बाकी दोनों स्टेट्स का होगा साढ़े चौबीस, साढ़े चौबीस परसेंट। ठीक, तो क्योंकि एक इम्पॉर्टेंट व्यक्तित्व के ऊपर ये चंडीगढ़ एयरपोर्ट का नाम रखा गया तो जाहिर सी बात है भगत सिंह का जो भी ऐतिहासिक महत्व है उसे आप एक बार रिवाइज कर लें। करंट में आप जब भी कुछ ऐसी घटना पढ़ते हैं डायनेमिक और उसमें कोई हिस्ट्री का इंपॉर्टेंट फिगर हाईलाइट होता है तो उसके बारे में जो भी आपने हिस्ट्री में पढ़ रखा है उसे एक बार जाकर के दोहरा ज़रूर लें। शहीद भगत सिंह का जो नाम जुड़ता है वो आपका हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन जो एचआरए बनी थी 1924 में और Hindustan socialist Republican association HSRA बनी थी 1928 में। इन दोनों ही आतंकवादी संगठनों से जुड़ता है, या मैं कहूँ क्रांतिकारी संगठनों से जुड़ता है, जो भारत की स्वतंत्रता संग्राम का जो दूसरा चरण था क्रांतिकारी आंदोलनों का, उसमें महत्वपूर्ण है। HRA 1924 और HSRA 1928 ने बहुत इंपॉर्टेंट ऐसी कुछ एक्टिविटीज़ की जिसके वजह से अंग्रेज़ों के नाक में दम हो चुका था। और आप जानते हैं कि जो भगत सिंह है उन्होंने जो लाहौर के ASP JP Saunders हैं उनकी हत्या कर दी थी, जिस वजह से 23 मार्च 1931 को इनके दो साथियों के साथ इनको फांसी की सज़ा दे दी गई। तो ये जो बातें हम भगत सिंह के बारे में जान, जानते हैं कि कौन-कौन से केस में ये इन्वॉल्व थे और इनका क्या इंपॉर्टेंस था, क्या योगदान था, इसे आप ज़रूर रिवाइज कर लें, ठीक है। तो ध्यान रखिए, Chandigarh airport is now Shaheed Bhagat Singh international airport, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे। अगेन जो ये न्यूज़ है आ, अगली, ये पूरी तरह से हिस्टोरिक है। हम देखिए पढ़ते ही आए हैं कि इंडिया में जो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया है, ब्रिटिश काल से ये डिपार्टमेंट भारत में अस्तित्व में है और इसी डिपार्टमेंट ने हमारी सबसे पहली सभ्यता सिंधु घाटी सभ्यता को खोज निकाला था और तब से लेकर आज तक भारत के जितने भी इतिहास के गर्भ में छुपे हुए पहलू हैं उन सबको खोद खोद कर इसी ने निकाला है। और इसी सिलसिले में एक नया खुलासा एएसआई ने किया है। मध्य प्रदेश का जो फेमस बांधवगढ़ नेशनल पार्क है वहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट रेलिक्स मिले, कुछ इंपॉर्टेंट आर्कियोलॉजिकल साइट्स मिली हैं। हालांकि ये कौन से काल की हैं, किस राजा ने बनाई हैं, अभी इस पर स्पष्टीकरण बाकी है। अलग-अलग पुरातत्व विभाग के जो लोग हैं वो अलग-अलग बयान दे रहे हैं, ठीक। इवन इतने सारे साक्ष्य मिले हैं कि कुछ आ, प्राचीन काल के दूसरी तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व के भी दिखते हैं, कुछ मुगल काल के भी दिखते हैं, कुछ शर्की राजवंश के भी दिखते हैं। इसलिए अभी इसमें आगे न्यूज़ आना बचा है, अभी इसमें सर्वे होगा। बहरहाल जो न्यूज़ है उसे हम देख लेते हैं। कहाँ पर? मध्य प्रदेश में बांधवगढ़, भोपाल से 500 किलोमीटर की दूरी पे आप जानते हैं बांधवगढ़ नेशनल पार्क है आपका, एक टाइगर रिजर्व भी है। वहाँ पर ये आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का एक्सकेवेशन चला जिसमें हमको इंपॉर्टेंट आर्कियोलॉजिकल साक्ष्य मिले हैं, ठीक। एएसआई ने एमपी के बांधवगढ़ वन अभ्यारण्य में पुरातात्विक अवशेषों का खुलासा किया। हालिया खोज के दौरान प्राचीन गुफाओं और मंदिरों, बौद्ध संरचनाओं के अवशेष और पुरानी लिपियों में मथुरा और कौशाम्बी जैसे शहरों के नाम वाले भित्ति शिलालेख मिले हैं, ठीक ठीक। अगर इसमें एग्जैक्टनेस के साथ देखें तो हमें 26 मंदिर, 26 गुफाएं, 2 मोनास्ट्रीज, ठीक है, 2 स्तूप, 24 अभिलेख, 46 मूर्तियां मिली हैं, ठीक। उसके अलावा 19 वाटर स्ट्रक्चर भी इसमें मिले हैं। कहा जाता है कि विष्णु जी का जो वराह अवतार है उसकी सबसे बड़ी मूर्ति हमको अभी तक यहीं पर मिली है।
विष्णु जी के जो अवतार हम पढ़ते हैं उनमें आपने वराह अवतार सुना होगा, उनकी एक बहुत बड़ी मूर्ति यहाँ पे मिली है जो बाय फार अब तक की सबसे बड़ी वराह मूर्ति मानी जाती है। तो ध्यान रखिए कि कौन कौन से अवशेष मिले हैं, ठीक। और इंपॉर्टेंट है कि देखो मथुरा कौशाम्बी शहरों का भी नाम उन अभिलेखों में आता है, तो अभी एग्जैक्टनेस के साथ बोल नहीं सकते, अभी थ्योरी और रिसर्च चल रही है। इन बौद्ध संरचनाओं का निर्माण किसने किया अभी तक नहीं ज्ञात है। उत्तर प्रदेश में स्थित मथुरा कौशाम्बी जैसे पुराने शहरों के नाम प्राचीन शिलालेखों में पाए गए हैं। मुगल काल और जौनपुर के शर्की वंश के सिक्के भी यहाँ पाए गए हैं। तो एक तरफ मथुरा कौशाम्बी का भी नाम आता है, मुगल काल के सिक्के भी हैं, शर्की राजवंश के सिक्के भी हैं। तो हो सकता है ये बांधवगढ़ जो मध्य प्रांत है वहाँ पर शायद बहुत सारे अलग-अलग समय की सभ्यताओं के कुछ रिलिक्स हैं। अभी इस पे सर्वे बाकी है और आप इसकी अपडेट्स लेते रहें टाइम टू टाइम आपके एग्जाम तक के, ठीक है। बहरहाल ये आर्कियोलॉजिकल साक्ष्य कहाँ से मिले फिलहाल आपके लिए डायनेमिकली इंपॉर्टेंट है, वो है बांधवगढ़ मध्य प्रदेश, ठीक है। That is it. चलिए बढ़ते हैं हम आज की लास्ट न्यूज़ पे, और वो है एक अपॉइंटमेंट से रिलेटेड, और वो है सऊदी अरब। सऊदी अरब में वहाँ के नए प्रधानमंत्री नियुक्त हुए हैं, वहाँ के क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान, ठीक है, जिनको हम एम बी एस बोलते हैं शॉर्ट में, मोहम्मद बिन सलमान। आप जानते ही होंगे कि सऊदी अरब में एब्सोल्यूट मोनार्की है, यानी पूर्णतः वहाँ पर राजतंत्र स्थापित है, कोई इलेक्शंस नहीं होते वहाँ पे, कोई इंटर पार्टी डेमोक्रेसी नहीं है वहाँ पर, कुछ भी ऐसा नहीं है, लोकतंत्र वगैरह नहीं है, पूरी तरह से राजतंत्र है, एब्सोल्यूट मोनार्की। तो वहाँ के जो फिलहाल के किंग हैं, सऊदी अरब के किंग सलमान बिन अब्दुल्ला अजीज, ध्यान में रखना दोनों में सलमान है और ये कोई इंडिया वाला सलमान खान नहीं है, ठीक है। बाप और बेटे दोनों के नाम में सलमान है, बट जो किंग है फिलहाल वहाँ के, उनका नाम है सलमान बिन अब्दुल अजीज। इन्होंने अपने बेटे जो कि फिलहाल अभी क्राउन प्रिंस थे, ठीक, उनको वहाँ का नया प्रधानमंत्री नियुक्त किया, और जो बेटे हैं जिनको प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया वो है मोहम्मद बिन सलमान। तो किंग का नाम सलमान बिन अब्दुल अजीज और इनका नाम है मोहम्मद, मोहम्मद बिन सलमान। नाम से समझ में आ रहा होगा, देखो इनके पिता का नाम सलमान है, इनके पिता के पिता का नाम अब्दुल अजीज है, तो actually Salman the son of Abdul Aziz, और इनके नाम में आ जाएगा Mohammed bin the son of Salman. इनका नाम है मोहम्मद, इनके पिता का नाम सलमान, इनके दादा का नाम अब्दुल अजीज, इसलिए ऐसा नाम हुआ है। तो ये किंग का नाम है भाई, ये प्रिंस का नाम है, और ये वहाँ के नए प्रधानमंत्री का भी नाम है। तो फिलहाल जो है बात यह है कि सलमान बिन अब्दुल अजीज़ जो वहाँ के फ़िलहाल के किंग हैं, उन्होंने ठीक अपने दोनों बेटों को कुछ महत्वपूर्ण विभाग दिए हैं। सबसे पहले तो मोहम्मद बिन सलमान वहाँ के प्रधानमंत्री बनाए गए, और दूसरे बेटे प्रिंस खालिद को रक्षा मंत्री के रूप में उन्होंने नामित किया है किंग ने। मोहम्मद बिन सलमान को रक्षा मंत्री से पदोन्नत, पदोन्नति देकर प्रधानमंत्री बनाया गया। तो जिस पद पर अभी इनके भाई खालिद आए हैं, मोहम्मद बिन सलमान के भाई खालिद आए, उस पद पर ये पहले स्वयं थे, यानी कि रक्षा मंत्री के पद पर थे, अब प्रधानमंत्री बन गए, इस पद पर आ गए खालिद। ठीक, प्रधानमंत्री के रूप में एमबीएस की नई भूमिका में विदेशी दौरों में सऊदी अरब का प्रतिनिधित्व करना और देश की तरफ से आयोजित होने वाले सम्मेलनों की अध्यक्षता करना शामिल होगा। तो वहाँ पर पीएम को कुछ आपकी राजकीय ड्यूटीज़ दी गई हैं, कैबिनेट की मीटिंग्स को यही हेड करेंगे और इंटरनेशनल लेवल पर सऊदी अरब को यही रिप्रेजेंट करेंगे। ज्ञात होना चाहिए हम सभी को, शायद जानकारी भी होगी आपको कि गल्फ कंट्रीज़ में, तेल निर्या-, निर्यातक देशों में, मिडिल ईस्ट कंट्रीज़ में सबसे ज़्यादा पावरफुल अगर कोई नेशन है तो वह है सऊदी अरेबिया, और इसलिए इंपॉर्टेंट है काफ़ी कि वहाँ पे एक नया प्रधानमंत्री कौन बना है। ठीक है, तो नाम याद रखिएगा, इनके, अ, जो, अ, डिपार्टमेंट है उसमें जो फेरबदल हुआ है उसे ध्यान रखिएगा। पहले रक्षा मंत्री थे और अब बन गए हैं प्रधानमंत्री। ध्यान रहे वहाँ पे कोई इलेक्शंस नहीं होते हैं, वहाँ पे एब्सोल्यूट मोनार्की है। वर्तमान किंग ने अपने ही बेटों को एक को प्रधानमंत्री बना दिया, एक को रक्षा मंत्री बना दिया। ठीक है, और ऐसा होता है कि वहाँ पे जो नियुक्तियाँ होती है वह ऐसे ही होती है, एक अल सऊद में, यानी कि सऊद वाला जो रीजन है वहाँ पे इनकी ही जो वंश है उसके अंदर नियुक्तियाँ होती है, और अल सऊद और जो rest of the Saudi Arabia है वहाँ से भी कुछ लोगों की नियुक्ति की जाती है, पर वहाँ से कम ही लोग रहते हैं। इन्हीं का जो मेन कुनबा है, इनकी जो वंश है, इसी से ज़्यादातर पद जो हैं ये लोग बनाते हैं। किसी को ये डिपार्टमेंट दे दिया, किसी को वो डिपार्टमेंट दे दिया। मोनार्की है भाई, राजा जो चाहे वो करे। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा नए प्रधानमंत्री का नाम और इनका पुराना विभाग और वहाँ पे नए रक्षा मंत्री कौन बने। सऊदी अरेबिया के बारे में थोड़ा बहुत अबाउट्स देख लीजिएगा कि क्या इनका इम्पोर्टेंट, अ, इनकी इम्पोर्टेंट भूमिका है वैश्विक राजनीति में, वैश्विक, वैश्विक अर्थव्यवस्था में। ठीक है, सो that is it. इतनी बातें थी जो आज की यानी लास्ट वीक की पॉलिटिकल current affairs के सेशन, अ, से रिलेटेड इंपॉर्टेंट थी आपके लिए। I hope आपको चीज़ें समझ में आई होंगी। बहुत ज़्यादा ऐसे कोई कॉन्सेप्चुअल बातें नहीं थी, ज़्यादातर डायनेमिक था। उसका थोड़ा सा बैकग्राउंड देख लेंगे, जैसे सीडीएस के बारे में देख लेंगे, सऊदी अरेबिया के बारे में देख लेंगे, एएसआई क्या होता है ये देख लेंगे, एएसआई का काम क्या है ये देख लेंगे, बांधवगढ़ के बारे में जो ज्योग्राफी की इन्फॉर्मेशन आपके पास है उसे थोड़ा सा रिकॉल कर लेंगे। करंट तो है ही है, उसमें जो भी नाम आते हैं, जगह आते हैं, उनसे रिलेटेड थोड़ी सी चीज़ें निकाल लीजिए। आप देखिएगा कुछ भी नहीं बचेगा ऐसा जो आपको ऑब्जेक्टिव बनाने में मदद ना करे। उल्टा बोल दिया कि चलिए ठीक है, अब that is the thing. आज के न्यूज़ में इतना ही। कमेंट सेक्शन में आप बताएंगे कि जो सऊदी अरेबिया है उसकी तीन चीज़ें बताएं, उसकी राजधानी क्या है, उसकी ऑफिशियल लैंग्वेज क्या है और उसकी करेंसी क्या है। क्या कहा मैंने? कैपिटल बताइए, दूसरा बताइए आप कि वहाँ की ऑफिशियल लैंग्वेज क्या है, और तीसरी वहाँ की करेंसी या मुद्रा क्या है। ठीक, मिलते हैं next week. Thank you so much.